एक समय की बात है, एक गाव में रहने वाला एक लड़का था जिसका नाम मोहन था, मोहन बहुत ही सपनों से भरा हुआ था, उसके बड़े बड़े सपने थे, मैं बड़ा होकर क्या बनूँ, टीचर, डॉक्टर, या फिर इंजीनियर, वो सोचता रहता था, और वो हमेशा उन लोगों ने इस समस्या का समाधान निकालने की कोशिश की, लेकिन कुछ भी बदलाव महीं आया, रोहम को ये बात पता चल गई इस समस्या का हल निकालना होगा, मुझे गाववालों की मदद करनी होगी, चलो देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ मोहन गाववालों के साथ नदी के पास पहुचा और देखा कि वहां बांध बना हुआ है और वहां बांध को देखते ही बोला इस बांध को ठीक करना होगा, यहां सही बना हुआ नहीं है, इसकी उचाई नदी से कम है मोहन की बात सुनकर गाववाले भी सहमत हो गए वहाँ एक गाव का आदमी बोला कुछ करो मोहन, हमें बताओ क्या हो सकता है हाँ, यहाँ बांध को ठीक करने की आवश्यक्ता है तुम लोगों को इसमें मदद करनी चाहिए मोहन और गाववाले मिलकर अधिकारी के पास जाते हैं सर, नदी किनारे जो बांध बना है वहाँ एक समस्या है जो जल्दी हल होनी चाहिए क्या मुद्दा है, मोहन? यहाँ का बांध सही तरीके से बना नहीं है और इसके कारण पूरे गाव में पानी की समस्या हो रही है तुमने कुछ सोचा है कि कैसे इसे ठीक किया जा सकता है? हाँ, बांध की उचाई नदी से 80 फीद ज्यादा होनी चाहिए चलो, मोहन देखते हैं क्या समस्या है मोहन और अधिकारी मिलकर बांध के पास पहुँचते हैं और जब अधिकारी देखता है तो मोहन की बात सही निकलती है अधिकारी ने मोहन की तारीफ गाव वालों के पास करता है और बोला मोहन इतनी छोटी उम्र में इस बांध की कमियों को निकाला तुम बहुत होनार दो, सभी गाउवालों की समस्या को हल कर दिया मोहन, तुम आगे चल कर जरूर आकिटेक्ट इंजिनियर बनोगे मैं तुरंट इस पांध को ठीक करवाओंगा धन्यवाद सर, मुझे बस यह समस्या हल करनी है ताकि गाउवाले को नह स्वस्थ और सुरक्षित जीवन जी सके इस तरह, मोहन गाउवालों का चहिता बन गया और उसने सोच लिया कि उसे आगे चल कर आकिटेक्ट इंजिनियर बनना है मोहन ने अपने इस सपने को आगे चल कर पूरा किया और अपने गाउव का नाम रोशन किया और गाउव का सुधार किया बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हर समस्या का समाधान अच्छी सोच और बुद्धिमत्ता में छिपा होता है जब हम समस्याओं को सही तरीके से देखते हैं तो हमें समाधान निकालने का रास्ता भी मिल जाता है अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद